और इससे भी बड़ी बात जिसका उल्लेक करने में मुझे गर्म मैसूस होता है कि जब मैं भारतिय जन्रता पार्टी के संगठन का कायर करता था कभी उत्राखन का प्रभारी हुआ करता था तो उनी के मालदर्शन में मैं काम करता था साथियों मुंबई और महराष्ट के लोगों की साथगी और सुने मुझे हमेशा अभीभूत कर देता है चुनाओ प्रचार के दौरान महराष्ट में यहां के अनेक शेहरों में गया आप लोगों से समवाद किया मुंबई मैं तो जो रात में सभाव हुई थी उसकी चर्चा कई दिनों तक चली थी इस नहे के लिए इस आथिरवाद के लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ बनते बिगड़ते मौसम के बीच आज भी आप अपना समय निकाल कर इतनी बड़ी तादाज में आकर के इस कारकम की शोभा बढ़ाई यह आपके मुझाज की पहचान है और आपके सपनों का संकेद भी है मैं रशिया में था तब भी मुझे मुंबे का हाल मिल रहा था मैं कल सुबह ही वहां से लोटा और फिर शाम को बैंगलूरू चला गया बैंगलूरू में राद भर इस्रों के अपने विज्ञानिक सात्यों के साथ रहा उन्होंने जो होसला दिखाया है उसे देख करके मैं बहुत प्रभावी थी अपने लक्ष के लिए कैसे दिन रात एक कर दिया जाता है कैसे विप्रीत से विप्रीत परिस्थिती में भी बड़ी से बड़ी चनावती में भी पूरी तनमयता के साथ कैसे अपने लक्ष को प्राप्त किया जाता है ये इसरों के हमारे विज्ञानिकों हमारे इंजिनियोरों से हम सब सिख सकते हैं भाई और भहनों हमारे सास्त्र एक प्रकार से ज्यान का भंडार है भरतोहरी ने कहा था प्रारभ्यते नखलू विज्ञ भैन निचए प्रारभ्य विज्ञ विधा विरमन्ति मद्या विज्ञ ही पुनाह पुनरपी प्रतियांत्य माना हा प्रारप्त मुत्त मुगुना न परित्यजन्ती याने किसी भी लक्ष को प्राप्त करने के लिए प्रयास करने वाले तीन तरह के लोग होते हैं सबसे नीचले पायदान पर वो लोग होते हैं जो रुकावटों के डर से कभी काम की शुरुबाती नहीं करते हैं इसके बाद मद्यस्तर के और मद्यस्तर पर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो काम तो शुरू कर देते हैं लेकिन पहली रुकावट आते ही नौ दो गैरा हो जाते हैं भाग जाते हैं इन दोनों तरह के लोगों से अलग सबसे उचे स्तर पर वो लोग पहुँचते हैं जो लगातार रुकावट के बावजूद बड़ी से बड़ी चुनोतियों के बावजूद निरंतर प्रयास करते हैं और अपने लक्ष को प्राप्त करके ही दम लेते हैं साथ्यों इसरों और उसके साथ काम करने वाले लोग ये तीसरी प्रवृत्ती वाले लोग है जब तक लक्ष प्राप्त नहीं हो जाता वो न रुकते हैं न ठकते हैं न बैठते हैं अब मिशन चंद्रयान में एक रुकावट आज हमने देखी हैं लेकिन इसरों के वाईगानिक तब तक नहीं रुकेंगे जब तक मंजिल पर नहीं पहुँच जाते चांद पर पहुँचने का सफना पूरा हो करके रहेगा और साथियों हमें ये भी याद रखना है कि चंद्रयान के साथ भेजा गया और्बिटर अभी वहीं है चंद्रमा की परिक्रमा कर रहा है ये भी एक आइतिहासिक उपलब्दी है मैंने मुंबई के लोगों की स्पिरिट के बारे में बहुत सुना है देखा है अनुभव किया है आज इसरों के लोगों के स्पिरिट देखी और समझी तो मुझे जरूरी लगा कि आपसे भी उन बातों को जरा शेयर करो भाई और भेनों अपने संकल्पों के लिए निरंतर प्रयास गणे सोत्षव की उमंग और इसी माहोल में आज महराष्ट में हजारों करोड रुपिय की योजनाओं का स्री गणेश हो रहा है सुभारंब हो रहा है मुंबई के बात मेरा औरंगाबाद जाने का भी कारकम है वहाँ भी अनेक परियोजनाओं की शुरुवात होगी मैं विशेश कर मुंबई और उसके सबर्बन इलाकों में रहने वाले लोगों को बहुत-बहुत सुबकामनाई देता हूँ बीस हजार करोड रुपिय से जादा का काम आज यहां शुरू हो रहा है नई मेट्रो लाइन हो मेट्रो भवन हो मेट्रो स्टेशन में सुविधाओं का विस्तार हो बांदरा कॉर्ला कॉम्प्लेक्ट को इस्टरन एक्स्प्रस हाइवे से जोडने का प्रोजेक्ट हो यह सभी परियोजना है मुंबई के इन्फरस्टर को नया आयाम तो देगी ही यहां के लोगों के जीवन को आसान बनाने में भी मदद करेगी बांदरा कॉर्ला को एक्स्प्रस हाइवे से जोडने वाला प्रोजेक्ट तो लाखों प्रोफेशनल्स के लिए बहुत बड़ी राहत लेकर के आएगा BKC तो बिजनेस एक्टिविटी का बहुत बड़ा सेंटर है अब यहां आना जाना और आसान होगा कम समय में हो पाएगा और अब तो मिनिटों में मुंबई हर कोई आवाज करता है मिनिटों में मुंबई इन सारी परियोजनाओं के लिए मैं आप सभी को हर मुंबई कर को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियम मुंबई वो शहर है जिसकी गती ने देश को भी गती दी है यहां के परिशमी लोग यहां के प्रोफेशनल्स यहां के माताएं बहने युवा आप सभी लोग इस सहर से प्यार करते हैं गर्व से कहते हैं मी मुंबई कर बीते पांच वर्षों में आमची मुंबई के इंफासेक्टर को सुधारने के लिए हमने बहुत इमानदारी से प्रयास किया यहां प्रणदीजी की सरकार ने मुंबई और महरास के एक-एक प्रोजेक्ट के लिए कितनी मेहनत की है यह मैं भली भाती जानता हूँ आज इनी सब प्रयासों का ही असर है कि मुंबई में धिरे-धिरे बडलाव आने की शुरुवात हुई है और मैं इससे सबसे सकारत पक्ष यह देखता है कि वर्तमान के साथ ही बविश्य की जरुरतों आने वाले दसकों की आवश्यत्ताओं के हिसाब से अभी से काम किया जा रहा है भाई और भेनो आज जब देश फाइव ट्रिलियन डॉलर एकोनॉमी के लक्ष की तरफ बढ़ रहा है तब हमें अपने शहरों को भी 21 सदी की दुनिया के मताबिक बनाना ही होगा मुबिलिटी हो, कनेक्टिविटी हो, प्रोडक्टिविटी हो, सस्टेनिबिलिटी हो या फिर सेप्टी हर लिहाज से एक बहतर व्यवस्ता हमें तयार करने है इसी सोच के साथ हमारी सरकार अगले पाँच साल में आदूनिक इंफ्रास्ट्रक्टर पर सो लाग करोड रुपिय खर्च करने जा रही है इस राची का बहुत बड़ा लाब मुम्बे के साथ साथ पूरे महराश्ट के तमाम शहरों को भी होने वाला है साथियों देश भर में शहरों में मोबिलिटी को ट्रांस्पोर्ट को बहतर बनाने के लिए हम एक integrated system पर बल दे रहे हैं रोड हो रेल हो मेट्रो हो ऐसे हर माध्यम को एक दूसरे से connect किया जा रहा है आज यहां मुंबई metropolitan region उसमें बहतर public transport system तयार करने के लिए भी एक vision document रिलीज किया गया है इसमें आने जाने के अलग-अलग माध्यम हो जैसे मुंबई local हो बसों का system हो या फिर metro इनका कैसे सही गुपयोग हो सके इसका विस्तार से ब्योरा दिया गया है खास तोर पर मुंबई metro के लिए master plan इसमें बनाया गया है भाई और बहनों बीते पांच वर्सों से मुझे मुंबई metro के विस्तारी करण से निरंतर जूड़ने का मौका मिलता रहा है करिब डेड लाग करोड रुपिय की लागत से metro network का विस्तार यहां किया जा रहा है लेकिन 20, 23, 24 तब तक यह बढ़कर सवा 300 किलियो मिटर से अधिक हो जाएगा इसका सबसे बड़ा लाग यह होगा कि आज जितने लोग मुंबई में लोकल रेल से रोज सफ़र करते हैं लग उतनी ही capacity मेट्रो की भी हो जाएगी लोकल को आधुनिक बनाने के साथ ही मेट्रो के विस्तार का यह combination मुंबई की बर्तमान जरूरतें पूरी करने के साथ ही आने वाले वर्षों के लिए भी तयार करेगा सात्यों हम सिर्फ मेट्रो लाइन ही नहीं सर्ब उच्छे ही भी सारा ऐसा नहीं बलकि इन लाइनों पर जो मेट्रो दोड़ेगी उसके कोच भी भारत मेहीं बन रही थोड़ी देर पहले ही मैंने मोकप कोच को देखा है मेके नीजिया के तहट बनने वाले आधुनिक मेट्रो कोच मूम में मेट्रो को सुरक्षीत और सुवीजाजरक और किफायती बनाने वाले हैं बाइनों इंफ्रस्टेक्टर का जितना रिष्टा एकोनोमी से हैं इज अफ लिविंग से हैं उतना ही एंप्लोईमेंट से भी है इंफ्रा पन्निवेश का मटलब है उतना ही रोजगार के नए अवसर बनना अगर मैं सिर्फ मुंबई में शुरू हुए मेट्रो के कारियों की बात करूं तो इसे दस हजार इंजीनियर और चालीस हजार स्कील्ड और अंस्कील्ड लोगों को रोजगार के मौके मिलेंगे भाई और भेनों इंफ्रस्ट्रक्टर का जो काम गाउं में हो रहा है शहरा में हो रहा है वो स्थानी अस्तर पर जिस तरह एंप्लियमेंट पैदा करता है छोटे-छोटे वापारियों के लिए बिजनेश के मौके बनाता है उसकी बहुत चर्चा लोग करते नहीं है संभवत हा इसकी एक बज़े ये भी रही है कि आज जी स्पीड और स्केल पर काम हो रहा है वो पहले कभी हुआ ही नहीं इसलिए इस और लोगों का ध्यान भी कम होना बहुत स्वाबावी कि अब जब सीचिया बदल रही है तो ये विशे भी अब चर्चा में आना शुरू ह होगा सोचिये क्या कोई पहले सोच भी सकता था कि बर्सों से अटका हुआ नवी मुंबई एर्पोर्ट का काम मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक का काम मुंबई अमदाबाद बुलेट ट्रेंड का काम इतने व्यापक रुप से शुरू होगा इतनी तेज जिती से आगे भड मुंबई और आसपास के लोगों के रोजगार के अनेक और नए अवसर दे रहें भाई और बेनों जब मैं स्पीड और स्केल की बात करता हूं तो मेरे पास इतने उदान होते हैं कि उन्हें गिनाते गिनाते शायद शाम हो जाए आज यहां मैट्रों के बड़े प्रोजेक् तो मैं उसी का उदान आपको देना चाहता हूं साथ हमारे देश में पहली मैट्रों 30-35 साल पहले शुरू होई थी इसके बार 2014 तक कुछ ही बड़े शहरों में मैट्रों चल पाई आज देश में 27 शहरों में मैट्रों या तो शुरू हो चुके हैं या निकट भविश में शुरू होने वाली है